ये Compound Interest चक्रवृद्धि ब्याज का Part-5 है। इससे पहले इस चैप्टर से हम चार पार्ट पढ़ चुके हैं। चारों पार्ट का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहां से आप देख सकते हैं। पार्ट 4 वाले वीडियो में हमने ऐसे क्वेश्चन को सॉल्व करना सीखा था, साधारण ब्याज और चक्रवृद्धि ब्याज के अंतर वाले क्वेश्चन को। पर हमने पार्ट 4 में जितने क्वेश्चन किए सब में टाइम जो है वो 2 वर्ष का था, इसमें टाइम 3 वर्ष का है। दोनों में बहुत ही डिफरेंस है। तो 3 वर्ष अगर टाइम दिया हो तो ऐसे क्वेश्चन को हम कैसे बनाएंगे उसका फॉर्मूला आज हम सीखेंगे। 2 वर्ष वाले क्वेश्चन को बनाने के लिए हमने किस फॉर्मूला का इस्तेमाल किया था, D equal to P R square divided by hundred का स्क्वायर। और 3 वर्ष के क्वेश्चन को बनाने के लिए हम क्या करेंगे, इसमें थोड़ा सा चेंज करेंगे, 300 plus R divided by hundred. हम इस फॉर्मूले के अलावा एक और मेथड सीखेंगे। इस फॉर्मूले पे अगर हम इसे बनाए, क्वेश्चन क्या है, 5000 रुपया की राशि पर 10% की दर से 3 वर्षों का चक्रवृद्धि ब्याज एवं साधारण ब्याज का अंतर कितना होगा। यहाँ पे डिफरेंस निकालना है। डिफरेंस यहाँ पे लिख देते हैं। मूलधन कितना है हमारा 5000 रुपया, आर का स्क्वायर मतलब 10 गुना 10, यहाँ पे हम 10 गुना 10 लिख देते हैं और इसके नीचे में 100 का स्क्वायर मतलब 100 गुना 100, यहाँ पे 300 प्लस are मतलब कि 310 डिवाइडेड बाई 100। इसे कटाएंगे तो 1 2 3 0, यहाँ से 3 0 कट जाएगा, यहाँ से 2 0, यहाँ से 2 0 कट जाएगा, ये 0 और ये 0 भी कट जाएगा। तो यहाँ पे हो जाएगा हमारा 5 गुना 31 मतलब कि 155 रुपया। ये हो जाएगा हमारा डिफरेंस साधारण ब्याज और चक्रवृद्धि ब्याज में। ऐसे क्वेश्चन को आप एक अलग मेथड से भी बना सकते हैं। यहाँ पे मूलधन दिया गया है 5000 रुपया, तो हम 5000 रुपया का पहले 10% निकालेंगे। इसका अगर हम 10% निकालेंगे तो यहाँ पे हो जाएगा हमारा 500 रुपया। इस 500 रुपया का हम फिर से 10% निकालेंगे तो यहाँ पे हो जाएगा हमारा 50 रुपया। इस 50 रुपये का हम फिर से 10% निकालेंगे, यहाँ पे हो जाएगा हमारा 5 रुपया। ये जो है 3 साल का ब्याज हमने निकाल लिया है। हमने इस चैप्टर से रेशियो मेथड भी पढ़ाया है। 3 साल का रेशियो क्या होता है, three is to three is to one. तो इस three is to three is to one को हम इसमें गुना कर देंगे, 3 गुना 3 गुना 1। यहाँ पे आ जाएगा हमारा 1500 रुपया, यहाँ पे आ जाएगा हमारा 150 रुपया और यहाँ पे आ जाएगा 5 रुपया। ये जो है यही हमें डिफरेंस दे देगा साधारण ब्याज और चक्रवृद्धि ब्याज में। ये 1500 जो है वो हमारा एसआई है, मतलब सिंपल इंटरेस्ट है, और ये दोनों जो है ये हमारा सीआई माइनस एसआई है, मतलब कि 150 प्लस 5 मतलब कि 155 रुपया जो है वो हमारा Compound Interest और सिंपल इंटरेस्ट का डिफरेंस है। आप ऐसे भी ऐसे क्वेश्चन को बना सकते हैं। अगले जितने भी क्वेश्चन करेंगे इसमें हम ये दोनों मेथड का इस्तेमाल करेंगे। अब हम बनाते हैं एक अगला प्रश्न।
ये सेकंड क्वेश्चन है। इस क्वेश्चन में दिया गया है कि यदि किसी राशि पर 10% की दर से तीन वर्षों का चक्रवृद्धि ब्याज तथा साधारण ब्याज का अंतर नौ सौ बानवे रुपया हो तो मूलधन कितना है। हम उसी फॉर्मूले से बनाएंगे, D equal to P R square divided by hundred का स्क्वायर इंटू तीन सौ plus R divided by hundred. हमने पहले ही कहा कि ये जो पोर्शन है ये दो वर्ष को निकालने के लिए ये फॉर्मूला था और हमने ये जोड़ा है तीन वर्ष वाले क्वेश्चन को बनाने के लिए। इसी फॉर्मूले पे पुट करेंगे। डिफरेंस हमें दिया गया है नौ सौ बानवे रुपया। मूलधन हमें निकालना है, मूलधन ऐसे ही रहेगा। आर का स्क्वायर मतलब हंड्रेड डिवाइडेड बाई हंड्रेड का स्क्वायर मतलब एक सौ गुना एक सौ इंटू तीन सौ प्लस are मतलब तीन सौ दस डिवाइडेड बाई हंड्रेड। इसे हम क्रॉस गुना करेंगे तो ये जो है पी हंड्रेड और तीन सौ दस एक साइड आ जाएगा और नौ सौ बानवे और ये तीन एक सौ ये तीनों एक साइड आ जाएंगे। तो हम पी का वैल्यू कैसे निकालेंगे, नौ सौ बानवे गुना एक सौ गुना एक सौ गुना एक सौ डिवाइडेड बाई एक सौ गुना तीन सौ दस। ये पी के साथ जो है गुना के फॉर्म में वो इसके नीचे आ जाएगा। इसे कटाएंगे तो दो जीरो दो जीरो कट जाएगा, यहाँ से एक जीरो एक जीरो कट जाएगा। ये बत्तीस बार में इसे काट देगा तो हमारे पास कितना बचा, बत्तीस गुना एक सौ गुना दस। ये एक सौ, ये दस और ये बत्तीस। हमारा आंसर कितना आएगा, बत्तीस डबल जीरो और एक जीरो, मतलब बत्तीस हज़ार रुपया हो जाएगा हमारा मूलधन। आप फॉर्मूले से भी बना सकते हैं और हमने जो मेथड इससे पहले वाले क्वेश्चन में सीखा हम उससे भी बना सकते हैं। हम इसे इरेज कर लेते हैं। इससे पहले वाले क्वेश्चन को हमने जैसे सॉल्व किया उसी मेथड से हम इसे भी सॉल्व करेंगे। वहाँ पे हमने साधारण ब्याज और चक्रवृद्धि ब्याज का अंतर निकाला था, यहाँ पे ये दिया गया है, यहाँ पे हम मूलधन निकालेंगे। कैसे निकालेंगे, रेट है हमारा टेन परसेंट, वहाँ पे हमें मूलधन दिया गया था इसीलिए हमने डायरेक्ट रेट से रेशियो मेथड से उसे बना लिया था, पर यहाँ पे मूलधन दिया ही नहीं गया है तो हम कैसे उसका टेन परसेंट निकालेंगे। रेट है हमारा टेन परसेंट, टेन परसेंट को हम भिन्न में बदल लेंगे, दस बटा हंड्रेड। आपने परसेंटेज में सीखा होगा किसी भी परसेंटेज को हम भिन्न में कैसे बदलते हैं, हंड्रेड से डिवाइड करके। इसे कटा देंगे तो यहाँ पे आ जाएगा एक बटा दस। यहाँ पे हम मूलधन मान लेंगे, कैसे मानेंगे, यहाँ पे जो दस है उसका हम तीन गुना करेंगे क्योंकि यहाँ पे तीन वर्ष बोला गया है। अगर इस क्वेश्चन में दो वर्ष होता तो भी इस मेथड से ये क्वेश्चन सॉल्व हो जाता, हम इसका दो गुना लेते। तो हम दस का तीन गुना करेंगे, दस गुना दस गुना दस क्यूब करेंगे तो यहाँ पे आ जाएगा एक हज़ार रुपया हमारा मूलधन। अब इस मूलधन को हम इस टेन परसेंट के हिसाब से बांट लेंगे, जैसे कि हम पहले वाले क्वेश्चन को सॉल्व कर रहे थे। अगर यहाँ पे बीस होता तो बीस का हम क्यूब लेते, अगर यहाँ पे तीस होता तो हम तीस का क्यूब लेते। यहाँ पे एक हज़ार हमने निकाल लिया, अब एक हज़ार का हम पहले दस परसेंट निकालेंगे तो हमारे पास आएगा कितना, हमारे पास आएगा एक सौ रुपया। एक सौ रुपया का हम फिर दस परसेंट निकालेंगे तो हमारे पास आएगा कितना, दस रुपया। और दस रुपया का अगर हम दस परसेंट निकालेंगे तो हमारे पास आएगा कितना, एक रुपया। ये हमने निकाल लिया। हमारा रेशियो कितना था, थ्री थ्री और वन। वैसे ही हम गुना कर देंगे तीन तीन और एक, तो यहाँ पे आ जाएगा हमारा तीन सौ रुपया, यहाँ पे तीस और यहाँ पे एक। ये जो है हमने क्या बताया था, ये सी आई और एस आई का डिफरेंस है। तीस प्लस वन मतलब कि थर्टी वन रुपीज़ जो है वो सी आई Compound Interest और सिंपल इंटरेस्ट का डिफरेंस है, और ये वाला जो है सिंपल इंटरेस्ट है। तो यहाँ पे इकतीस आया है कितने रुपये पे, एक हज़ार अगर हमारा मूलधन है तो हमें इकतीस रुपया का डिफरेंस मिल रहा है, पर हमें डिफरेंस कितना चाहिए, नौ सौ बानवे रुपया का, जो कि क्वेश्चन में दिया गया है। तो इकतीस रुपया का डिफरेंस आ रहा है एक हज़ार रुपये के मूलधन पे, तो एक रुपये का डिफरेंस आएगा एक हज़ार बटा इकतीस रुपये के मूलधन पे, तो नौ सौ बानवे रुपया का डिफरेंस कितने रुपये के मूलधन पे आएगा, एक हज़ार बटा इकतीस गुना नौ सौ बानवे। इकतीस से ये बत्तीस बार में कट जाएगा, तो यहाँ पे आ जाएगा हमारा बत्तीस हज़ार रुपया। तो इस मेथड से आप ऐसे क्वेश्चन को भी सॉल्व कर सकते हैं। हम बनाते हैं एक अगला प्रश्न। इस क्वेश्चन में दिया गया है कि किसी धन पर पाँच प्रतिशत की वार्षिक दर से तीन वर्षों में चक्रवृद्धि ब्याज तथा साधारण ब्याज का अंतर इकसठ रुपया है, तो मूलधन ज्ञात करें। हम उसी फॉर्मूले का इस्तेमाल करेंगे, D equal to P R square divided by hundred का square into three hundred plus R divided by hundred. यहाँ पे डिफरेंस दिया हुआ है इकसठ और यहाँ पे मूलधन निकालना है, पी ऐसे ही रहेगा, आर का स्क्वायर मतलब पच्चीस डिवाइडेड बाई हंड्रेड का स्क्वायर मतलब हंड्रेड गुना हंड्रेड इंटू तीन सौ प्लस are तीन सौ पाँच डिवाइडेड बाई हंड्रेड। इसे क्रॉस गुना करेंगे तो ये एक साइड आ जाएगा और इकसठ इसके साथ गुना हो जाएगा, तो पी इक्वल टू हम कितना लिख सकते हैं, इकसठ गुना एक सौ गुना एक सौ गुना एक सौ डिवाइडेड बाई पी के साथ कौन सा कौन सा गुना है, पच्चीस और तीन सौ पाँच, पच्चीस गुना तीन सौ पाँच, पच्चीस से ये चार बार में कट जाएगा, पाँच से कटाएंगे एक सौ को तो बीस बार में कटेगा और ये इकसठ बार में कट जाएगा, इकसठ से इकसठ कट जाएगा, हमारे पास बचा क्या, एक सौ गुना बीस गुना चार, मतलब कि आठ हज़ार रुपया हो जाएगा हमारा मूलधन। तो फॉर्मूले के मेथड से हम निकाल सकते हैं और आप नॉर्मल मेथड से भी निकाल सकते हैं जो हमने बताया था रेशियो मेथड से। यहाँ पे जो रेट है वो पाँच परसेंट है तो पाँच बटा हंड्रेड करेंगे तो यहाँ पे आ जाएगा बीस, मतलब कि एक बटा बीस। अब हम मूलधन मान लेंगे, मूलधन क्या होगा हमारा, बीस का क्यूब करेंगे मतलब मूलधन हो जाएगा हमारा आठ हज़ार। यहाँ पे पहले ही आठ हज़ार आ चुका है, हम आगे बना के देखते हैं। मूलधन हमारा आठ हज़ार रुपया आ जाएगा। आठ हज़ार का जो है हम पाँच परसेंट निकालेंगे, पाँच बटा हंड्रेड। अगर यहाँ पे मूलधन पहले ही सेम आ गया है तो आप देखेंगे अंतर भी सेम आएगा। तो यहाँ पे कितना आएगा हमारे पास, चार सौ रुपया। चार सौ का हम अगर फिर पाँच परसेंट निकालेंगे तो यहाँ पे आएगा बीस रुपया, और बीस का फिर पाँच परसेंट निकालेंगे तो यहाँ पे आ जाएगा हमारा एक रुपया। अब हम इसे क्या करेंगे, ये तीन से गुना हो जाएगा, ये तीन से और ये एक से, जो रेशियो हमने पहले से पढ़ा है। यहाँ पे हो जाएगा हमारा बारह सौ रुपया, चार सौ गुना तीन बारह सौ हमने कर लिया। अब हमारा है बीस गुना तीन मतलब कि साठ रुपया, और यहाँ पे एक रुपया, ये हो जाएगा एस I, और ये हमारा हो जाएगा साठ प्लस वन इकसठ रुपया। इन दोनों का डिफरेंस Compound Interest और सिंपल इंटरेस्ट का, यहाँ पे इकसठ रुपया सेम टू सेम मैच कर गया है, तो हमारा यही मूलधन हो जाएगा। अगर यहाँ पे कोई अलग वैल्यू आता तो हमें इसके बराबर करना होता, मतलब इसके बराबर करना होता। तो इस दोनों मेथड से आप क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं।